असलाम उलेकुम स्टुडेन्ट, आजखा ऌै अज़ हमारे टोपिक है वह है वेक्टर बेस जो कि है लीनियल अलजबरा की एक सीरिस ठीक है, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि वेक्टर स्पेस क्या है तो vector space के कुछ properties देखेंगे और with respect to properties हम उनके questions को solve करेंगे लेकिन vector space जो है न वो पता होने के लिए आपको field का पता होना लाजमी है कि field क्या है और field की सरहां से हम vector space के अंदर use करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि field क्या है a set F यानि F, F क्या है? field A set F, अब मेरे पास एक set है F which is abelion group under addition कि जो अगर मेरे पास एक set F है तो वो होगा abelion group किसके अंदर? addition के operation के अंदर और फिर वो abelion group होगा under multiplication यानि वो addition और multiplication के अंदर abelion group होना चाहिए मेरे पास जो field का set होगा अब abelion group क्या होता है? वो भी हम देख लेते हैं अब abelion group होता है कि जो पांच properties को satisfy कर रहा हूँ कौन सी property को? lawyer property, associative property, identity property, inverse property और commutative property इन सब properties से हम अच्छी तरह वाकिफ है तो field F मेरे पास जो है न वो एक ऐस set है जो के abelion group हो यानि इन पांच properties को satisfy करता हो with respect to value addition से और फिर इन पांचो properties को satisfy करता हो multiplication से और फिर आखिर में वो satisfy करेगा distributive property को तो फिर हम कहेंगे कि ये क्या है? मेरे पास field है ठीक है? आगे जागे जब हम इसकी properties देखेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छी से समझ आ जागी इसकी अब हमने देखना है कि vector space क्या है ठीक है? अब vector space में वो कहरा है let f be a field अब हमें बता है कि f एक field है उसने का let f be a field and we are non empty set ठीक है? f मेरे पास field है और v मेरे पास एक non empty set है on whose element an operation of addition is defined यानि जो v के element के अपर addition का operation जो है वो define कर दिया गया है suppose that for every अब a belong to f यानि a मेरे पास एक ऐसा element है जो के field f से है for every v belong to vector v यानि जो v का मेरे पास non empty set था, vectors का non empty set था अब याने एक element लिया है a जो के belong करता है f से एक मेरे element लिया है v जो के belong करता है v के vector v के उससे set से तो मैं कहूंगे कि जो दोनों का product होगा na av जो एक मेंने element लिया था field से, एक मेंने element लिया था non empty set था जो ये होगा is element of v यानि दोनों का जो product होगा na जब मेरे पास field का और जो मेरे पास non empty set था जो कीज़ा होगा जो और गृक्त राना करते हैं metropolitan में आ हम को होगा इस58 traject छोगा आप जो से राला препay मैंूरा जो भी इसहा लोगा मैंने फिश्श्च और चाहरा चाहरा व कई बेटीछा में आज नगा यह वह यह अरिमीन एक ऐलिमन लिया था फ़ी एक दौनो को जब मैंने प्रोड़क्ट लिया तो दोनों का प्रोड़क्ट भी किस ग्रूप का हिस्सा हुआ वी का तो फिर मैंने का जो वी है ना वो क्या है वेक्टर स्पेस ओवर एफ के एक अलिमेंट इसका था तो उसका मल्टिप्लिकेशन ओवर एफ ठीक है अब हम आते हैं इंटर्नल कॉमपोजिशन के अपर सबसे पहले हम दो कॉमपोजिशन के बारे में बात करेंगे एक इंटर्नल कॉमपोजिशन और एक एकस्टर्नल कॉमपोजिशन है क्या इंटर्नल कॉमपोजिशन इंटर्नल के बाद से ही पता चल रहा है यानि जो अ यह अगर मैं यह उप्रेशन लगाती हूं कि V के ही मैं से दू ऐलिमेंट ले लेती हूं V और V यह नि यह V के ही से मैंने दू अलिमेंट लिया है तो दोनों का जो multiply करूंगी जो दोनों का product होगा वो भी किस से से तालुक रखता होगा किस से होगा V से ही होगा तो इसे मैं कहूंगी कि यह internal composition है ठीक है and it's called vector addition यह देखें अब मेरे पास दो number है like A and this number is B तो जो दोनों का multiplication होगा वो A dot B आएगा और जो A dot B यह product होगा वो भी किस से related किस के exact से related होगा V से ही अब बात करते है external composition की ठीक है अब external composition क्या है अब वो कहेड़ा है कि let V and F be two non-empty set पहले हमने दो sets की बात की थी और दोनों किसके थे वी के ही अब एक दो हैं दो अलग-अलग है set एक V है और दूसरा field F है अब वो कहेड़ा है कि यह दो non-empty set है then हम क्या कहेंगे कि अगर मैं एक element low V से दूसरा element low F से तो दोनों का जो product है यह का वो भी vector ही होगा तो वो भी V के साथ से ही क्या होगा डिलेटीड होगा उसका ही element होगा is set to be external composition in V over F जहासे हमने उपर देखा था vector space की definition में is called scalar multiplication ठीक है इसको scalar multiplication कहते है क्यों क्योंकि जो F का element होता है वो scalar होता है और जब F के element को हम multiply करते हैं यह किसी भी vector से तो हम इसको कहते हैं यह scalar multiplication है ठीक है अब हम देखते हैं इसको इसकी properties को detail में अब हो कहाड़ा है let F F का में बता था पिरिस्पेक्ट अधिशन and multiplication होता है तो वो होगा let F be a field the element of F will be called scalar अब यह भी मैंने पीछे देख लिया कि जो element of F जो होते हैं वो होते हैं scalar and let V be a known empty set में पास V एक known empty set है whose element will be called vector जिसके element vector होते हैं क्यों V vector ठीक है then V is called vector space over field F तो V और जम दोनों के element के product लोंगी तो मैं कहूंगी कि जो V है ना वो vector space है over field F ठीक है अब there is a defined internal composition in V अब सबसे पहले हम internal composition के पर देखेंगे सब properties को फिर external composition के पर देखेंगे और फिर दोनों को combine करके देखेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या देख रहे है internal composition के अंदर किस property को देख रहे है addition property को ठीक है तब वो कहाँ रहा है कि बिलियन ग्रूप होनी चाहिए यह को property internal property with respect अगर हम addition लें तो मेरे पास abilion group होने चाहिए मुझे बता है abilion group क्या है जो 5 properties को satisfy करता था कौन से 5 properties थी यह वाली 1, 2, 3, 4, 5 यह 5 properties को क्या करता था satisfy करता था ठीक है तो अब मैंने सबसे पहले लिया alpha plus beta दोनों element है किसके V के for all alpha plus beta जो है तो मैं जब दोनों को plus करूंगी तो मेरे पास answer भी क्या आएगा vector है यह मेरे पास first property है crowyer property उसके बाद आएगी मेरे पास alpha plus beta is equal to beta plus alpha यह भी मेरे पास second property थी अब alpha plus beta दोनों element है किसके vector के यानि V के जो के non empty set है उसके बाद मेरे पास आती है associative property यानि alpha plus beta plus gamma is equal to alpha plus beta plus gamma brackets को change कर दिया operations change हो जाएंगे इससे तो वो क्या कहएड़ा है कि alpha plus beta plus gamma यह किसकी V जो set है ना उसके elements है ठीक है अब वो कहएड़ा है एक element है 0 जो के belong करता है किससे V से such that अगर हम alpha कोई भी vector है उसको 0 में add करेंगे तो मिरे पास वो ही element दुबाड़ा आजएगा alpha ही दुबाड़ा आजएगा ठीक है for all alpha belong to vector V यानि जो मिरे पास एक known empty set था so this element 0 जो के belong करता है V से will be called 0 vector ठीक है उसके बाद जो मिरे पास last property है तो every vector alpha which belong to V V एक known empty set है there exist a vector तो वहाँ पे एक vector एक और exist करेगा जो negative alpha होगा और अगर हम alpha और negative alpha को plus करते हैं additive inverse property यहां पे satisfy होगी दोनों को plus करते हैं तो answer क्या आएगा 0 के एक फाल आएगा यह मिरे पास था abelian group with respect to addition किसका internal composition का कि अगर internal composition यानि सिर्फ vector V के ही लूँगी elements को ठीक है और कौन सा operation लगाऊंगी plus operation और abelian group यानि यह पांचो properties अगर में पास satisfy करती हैं तो मैं कहूँगी कि with respect to addition जो abelian group है V यानि जो V मेरे पास है वो vector space है अगर वो इन पांच properties को satisfy करेगी with respect to addition अब हमने बात करनी है external की there is an external composition in V over F ठीक है कि external composition होगा V over F यानि V का element होगा और F का element होगा और दोनों को मैं multiply करूँगी तो मेरे पास आएगा scalar multiplication ठीक है यह हमें पता है and is noted by multiplicatively जैसे मेरे पास है A, alpha दोनों को मैंने multiply किया जब मैं दोनों को multiply करूँगी तो दोनों बिलों किसे करेंगे वेक्टर से ही और for all जो A है वो बिलों किसे करता था F से यानि जो A था वो F का element था जो alpha था वो किसका था वेक्टर का V का element था दोनों को multiply किया तो दोनों को multiply करने से जो आया वो V का ही element होगा यानि मैं ऐसे कहूंगी कि in other words V is called close with respect to scalar multiplication इसे scalar multiplication कहते है न कि अगर कोई भी for example मैं 3 को multiply कर रही हूं 2i plus 3j से तो यह scalar multiplication होगा क्यों कि 3 मेरे पास एक scalar quantity है और मैंने उसे 2i plus 3j एक vector से multiply किया है उसके बाद 3rd यानि दोनों को combine करके अगर मैं करती हूं दो ठीक है two composition मेरे पास थी internal और external ठीक है अब मैंने उनको combine करके देखना है कैसे combine करना है कि सके then multiplication होगी और addition of vector होगी ठीक है तो अब मैं देखूंगी दोनों combine करके चार पोस्टिलेर्स को satisfy अगर करती है दोनों को अगर combine करके अगर हम करें तो मैं कहूंगी कि वो vector space है otherwise नहीं है ठीक है अब मैंने लिया alpha plus beta अब जो मेरे पास alpha plus beta है ना वो belong करते है vector v से यानि ये vector है और जो मेरे पास a है वो है field से यानि कोई भी real number है scalar multiplication करूंगी तो ये मेरे पास आजएगा a alpha plus a beta ठीक है पहले तो ये property होगी दूसरी अब a plus b अब मेरे पास दो real number है जो कि किस से belong करते है field से और एक vector है जो कि belong करता है v set से तो ये मेरे पास आजएगा a alpha plus b alpha ठीक है एक ये property होगी उसके बाद मेरे पास दो number है a b दोनों का product a b जो कि किस से belong करता है set f से और एक मेरे पास है vector जो कि belong करता है v set से ठीक है तो ये इस तरह से लिख सकती हूँ a b alpha था तो यहाँ पे मैं इस से यूँ लिख सकती हूँ a और b alpha एक मेरे पास property आगी और last property है मेरे पास कि अगर मैं किसी भी जो है ना multiply करूँगी किसी भी vector को one के साथ मेरे पास again vector ही आता है ठीक है four r जो alpha है वो बिलों करता है vector से और जो i है ना वो unit element है field का ठीक है यानि जो i है यहाँ पे वो identity element है field f का तो समझा चुकी होगी आपको कि vector space क्या है field क्या है इनकी properties क्या है ये इनको billion group क्यों करते हैं ठीक है under addition and multiplication बहुत easy है सिर्फ आप इसमें इन पांच properties को जो है ना satisfy होना चाहिए तब मैं कहूँगी कि वो मेरा vector space भी है over f